तो हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। Redmi Note 5 Pro के लिए Arrow os का लेटेस्ट बिल्ड आया हुआ है। इसमें आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलता है और रोम की परफॉर्मेंस कैसी है, आपको इसमें प्ले स्टोर सर्टिफाई मिलता है या नहीं मिलता है, कौन सा वर्जन इसमें आपको देखने को मिलता है, तो उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को SBRIBE नहीं किया तो SBRIBE कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लेना ताकि हर वीडियो की आपको यहाँ नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले आपको चल के दिखा लेता हूँ इसमें आपको कौन सा वर्जन देखने को मिलता है। जैसे आप नीचे जाओगे अबाउट फोन की सेटिंग में और यहाँ पे आप जाके इसमें देख सकते हो Android 12 का आपको वर्जन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो जी एप्स इसमें आपको अनबिल्ड मिल जाता है और ऑफिशियल अपडेट है ये। और नीचे आप देख सकते हो जनवरी का आपको सिक्योरिटी पेज देखने को मिल जाता है। और कर्नल की बात करें तो आपको इसका ऑफिशियल कर्नल देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है रोम की, इसके रिगार्डिंग आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले आपका यही comment रहता है प्ले स्टोर वगैरह सर्टिफाई है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको वो चेक करवा लेता हूँ, उसके बारे में अदर फीचर्स की बात करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे जाओगे, जो भी टेस्टिंग का है इसमें सेफ्टी नेट पास वाला, तो जैसे मैं इसको रन करता हूं तो आपको यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने जो भी है डिवाइस नाम Redmi Note 5 Pro दिखाएगा और सेफ्टी नेट कंफर्टेबल टेस्ट है ये, जो कि यहाँ पे आपको फेल्ड दिखा रहा है, safety net require failed access Google Play service. तो आपको इसमें सेफ्टी नेट पास नहीं मिलता है, जो कि आप बैंकिंग ऐप्स वगैरह यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं इतना प्रेफर नहीं करूँगा कि सेफ है या नहीं है। कभी कभार कोई प्रॉब्लम या बग्स इसमें देखने को मिल जाएगा आपको। तो प्रॉब्लम सेफ्टी नेट पास होता है तो उसमें आप विदाउट रूट ईजिली से आप यूज़ कर सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती। तो सबसे पहले इसका आपको कंट्रोल सेंटर दिखा देता हूँ, जो कि Android 12 का आपको कंट्रोल सेंटर इस तरह का देखने को मिल जाता है और लेटेस्ट आपको इसमें इस तरह का देखने को मिलता है। और यहाँ से आप इसका पावर मेन्यू वगैरह सब कुछ आप हैंडल कर सकते हो, रिस्टार्ट मोड वगैरह, पावर ऑफ वगैरह सब कुछ आप यहाँ से इजीली से कर सकते हो। यहाँ से आप इसका कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो, बहुत सारे आपको मिल जाते हैं यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन। उसके बाद में बात करें तो आपको यहाँ पे देख सकते हो इसकी सेटिंग मिल जाती है, डायरेक्ट यहाँ से आप सेटिंग में जा सकते हो। यहाँ पे जैसे ही सेटिंग में जाओगे सबसे ऊपर आपको हॉट स्पॉट वाईफाई वाली सेटिंग मिल जाती है, जो कि प्रॉपरली वर्क कर रहा है, कोई इसमें आपको दिक्कत नहीं है। नीचे आपको एयरटेल की सिम लगा रखी है मैंने, तो आपको यहाँ पे अल्टी वगैरह का आपको यहाँ पे सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं होती देखने को। डाटा सेवर, वीपीएन और मोबाइल प्लान वगैरह और प्राइवेट डीएनडी मोड भी मिल जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पे आपको कनेक्टिंग डिवाइस की, तो आप डिवाइस को यहाँ से पेयर कर सकते हो। उसके बाद में आपको ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे, जो ऑल ऐप्स डिफॉल्ट और स्क्रीन टाइम और अनयूज ऐप्स यहाँ से आप देख सकते हो। अब बात करते हैं नोटिफिकेशन की, तो नोटिफिकेशन में आपको ऐप सेटिंग बना सकते हो, नोटिफिकेशन हिस्ट्री का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। और नीचे आपको देख सकते हो डिवाइस ऐप नोटिफिकेशन आप डिसेबल करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। सेंसिटिविटी नोटिफिकेशन का भी ऑप्शन है। और नीचे आपको यहाँ पे अलाउ नोटिफिकेशन हो गया, नोटिफिकेशन टैप टू आइकन और ब्लिंक लाइट, अगर नोटिफिकेशन में आपको लाइट चाहिए डिवाइस की जो ऊपर लाइट करती है वो तो आपको यहाँ मिल जाएगी। इनहेंस नोटिफिकेशन का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो कोई इसमें आपको दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप जाओगे बैटरी के ऊपर तो बैटरी यूजेस आप यहाँ से देख सकते हो इजीली से, और बैटरी सेवर आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, ठीक है। और नीचे आप जाते हो यहाँ पे तो बैटरी आइकन स्टाइल्स भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, आपको जो भी चाहिए देख सकते हो। बड़ा गोल सर्कल चाहिए तो आप ये भी कर सकते हो, टेक्स्ट भी आप यहाँ से कर सकते हो। लेकिन मुझे तो यार ये अच्छा लगता है जो साइकिल वाला है, बड़ा वाला, तो आप सिंपल सी उसको आप यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो बिग, यहाँ पे बिग केरियल नाम लगा रखा है इसका, तो आप इसको इनेबल कर सकते हो, क्योंकि काफ़ी अच्छा लगता है वन प्लस के जैसे आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद में आप नीचे देख सकते हो आपको और क्या फीचर्स देखने को मिलता है स्टोरेज का। तो स्टोरेज का आपको यहाँ इस तरह का देखने को मिलता है, जो कि सिस्टम डॉक्यूमेंट्स जा रहे ऐप्स का जो भी आपको मैनेजमेंट डाटा है आपको सबका अलग अलग दिखाएगा, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। साउंड की बात करें तो आपको यहाँ पे साउंड एंड का इस तरह का आपको नोटिफिकेशन साउंड का यूआई देखने को मिल जाता है, जो कि आपको फ़ोन रिंगटोन हो गया, बहुत सारी आपको इसमें देखने को मिल जाती है, जो कि आपको काफ़ी अच्छी अच्छी मिलती है, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी सारे आपको इसमें कस्टमाइजेशन मिल जाता है। यहाँ पे आपको मीडिया का आपको ऑप्शन मिलता है, पिन मीडिया प्लेयर का भी मिल जाएगा यहाँ पे आपको, और यहाँ पे आपको डिफॉल्ट में नोटिफिकेशन साउंड यहाँ पे आपको मिल जाता है, जो कि आप इसको भी यहाँ से अपना सेट रखना चाहो तो कर सकते हो। काफ़ी अच्छी कस्टमाइजेशन है, इसमें भी काफ़ी अच्छे आपको साउंड मिल जाते हैं। डायल पैड टू इनेबल करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो, स्क्रीन लॉकिंग साउंड यहाँ से कर सकते हो, चार्जिंग वाइब्रेट साउंड यहाँ से कर सकते हो, टच साउंड भी आप यहाँ से कर सकते हो, और टच वाइब्रेट भी आप यहाँ से कर सकते हो। वाइब्रेट कनेक्ट हो गया, वाइब्रेट कॉल वेटिंग हो गया, वाइब्रेट डिस्कनेक्ट और स्क्रीन शॉट का साउंड, जितने भी आपको नोटिफिकेशन वगैरह का साउंड चाहिए वो सब कुछ आप यहाँ से इनेबल वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आपको डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है, जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस आप यहाँ से भी डायरेक्ट इसको आप इजीली से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और लॉक स्क्रीन का आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन डिस्प्ले पर चाहिए नहीं चाहिए उसकी भी आप प्राइवेसी कर सकते हो, ऑन स्क्रीन चाहिए या लॉक स्क्रीन या हाइड स्क्रीन पे आपको चाहिए, वो सब कुछ आप यहाँ पे कर सकते हो। अब बात करते हैं इसमें एडवांस सेटिंग की, तो यहाँ पे आपको एडवांस सेटिंग में जाओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो हैंड वीक वगैरह, पॉकेट मोड प्रॉपरली वर्क है, कोई इसमें आपको दिक्कत नहीं है। Double tap to wake screen भी एकदम प्रॉपरली वर्किंग है, कोई भी आपको इसमें दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। नीचे आपको देख सकते हो डार्क थीम मिल जाती है, यहाँ पे आप डार्क मोड अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद में फ़ोन साइज हो गया, डिस्प्ले साइज हो गया, नाइट लाइट लगा सकते हो, ऑटो रोटेट हो गया, ये आप सब कुछ टैप टू वीक स्क्रीन और स्टेटस बार आइटम वगैरह ये आप यहाँ से होम इसकी पावर मेन्यू पे इन सबको सेट कर सकते हो। सारे फीचर्स प्रॉपरली वर्किंग, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब बात करते हैं वॉलपेपर स्टाइल की, तो चेंज वॉलपेपर पे आप जाओगे, इसमें आपको एक ही वॉलपेपर मिलता है। अगर आपके गैलरी में वॉलपेपर है तो आप यहाँ से इसमें सेलेक्ट करके आप इजीली से लगा सकते हो। उसके बाद में आपको ऐप गाइड में ज़्यादा तो नहीं मिलता, सिर्फ दो ऑप्शन मिलते हैं, जो कि आप ऐप साइज साइज को छोटा बड़ा आप इजीली से यहाँ से दो साइज में आप इसको रख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे आपको नीचे देख सकते हो एसेबिलिटी का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप इसको यहाँ पे आप एक्स्ट्रा डीम डार्क थीम वापस हो गया और timing control centre, system control, ये आपको ऑडियो एस्टिमेट वगैरह, एसेबिलिटी शॉर्टकट सारे आपको इसमें फीचर्स दिए गए। यहाँ पे सिक्योरिटी की बात करें तो आपको इसमें फेस अनलॉक नहीं मिलता है, फिंगरप्रिंट मिलता है, जो काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो टैप कर रहा हूँ एकदम फास्ट ओपन, तो कोई इसमें आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलती, काफ़ी फास्ट है और काफ़ी सिक्योर है। डिवाइस की बात करें तो आप देख सकते हो डिवाइस नॉट इनक्रिप्टेड आपको इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि आप हर बार बोलते हो कि आप बताया करो, तो आप यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने है आपको डिवाइस यहाँ पे नॉट इनक्रिप्टेड रहेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपको ऐप पिनिंग वगैरह ये आपको मिल जाता है। यहाँ पे प्राइवेसी के रिगार्डिंग आपको देख सकते हो आर ओ का इसका जो है यहाँ पे आपको एक अलग सा ही इनेबल आपको रिपोर्टिंग का रोम का स्टेट लाइट बग्स वगैरह देखने को मिल जाता है। यहाँ पे प्राइवेसी डैशबोर्ड मिलता है इसका, जो कि आप कैमरे वगैरह की लोकेशन वगैरह एक्सेस सब कुछ प्राइवेसी आप कर सकते हो, कौन से ऐप्स को परमिशन देनी है, एड सर्विस ब्लॉक डिसेबल करनी है जो भी। नीचे आपको लोकेशन का ऑप्शन मिलेगा, जो कि आपको पता ही है लोकेशन इनेबल डिसेबल रखना है। सेफ्टी इमरजेंसी में आपको इमरजेंसी एसओएस मिलता है और वायरलेस इमरजेंसी अलर्ट मिल जाता है। यहाँ पे आप पासवर्ड अकाउंट पे जाएंगे तो इसमें आप पासवर्ड अकाउंट में आप गूगल वगैरह अकाउंट ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो। गूगल प्रेफरेंस के ऊपर क्लिक करें तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो आपका जो भी है बैकअप वगैरह लेना चाहो, पर्सनल सेफ्टी वगैरह आप जो भी करके रखे हो अंदर वो सब कुछ आप यहाँ से इजिली से कर सकते हो। उसके बाद में सिस्टम की अपन बात करते हैं तो आप यहाँ पे लैंग्वेज में जाओगे तो आप यहाँ से लैंग्वेज चेक कर सकते हो, फिजिकल कीबोर्ड हो गया, यहाँ पे आप पॉइंटर स्पीड वगैरह बढ़ा सकते हो। गैसेस की बात करें तो आपको इसमें दो ही मिलते हैं, जो कि एक गैसेस हो गया और आपको यहाँ पे थ्री बटन्स, ठीक है। तो ये आपको टू बटन्स का ऑप्शन इसमें देखने को नहीं मिलता है, तो ये आपको यहाँ पे सेटिंग देखने को मिल जाती है। नीचे आपको वन हैंड मोड हो गया, यहाँ पे स्वाइप टू थ्री फिंगर्स का स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिलता है, जो कि आप थ्री फिंगर्स से इसका स्क्रीनशॉट आप यहाँ से इजीली से ले सकते हो। और यहाँ से आप शेयर डिलीट करना चाहो, एडिट करना चाहो तो यहाँ से आप इजीली से कर सकते हो। उसके बाद में नीचे आप देख सकते हो यहाँ पे इनेबल एडवांस रीसेट मोड मिल जाता है, जो कि आप पावर मेन्यू पे सारे यहाँ पे फीचर्स आप इनेबल कर सकते हो। उसके बाद में आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे आपको टैप टू स्लीप का मिल जाता है और प्लेबैक कंट्रोल का भी मिलेगा, वॉल्यूम बैक का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे गैजेट्स में जाके मिल जाता है। उसके बाद में डेट हो गया, यहाँ पे बैकअप ले सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो बैकअप नाउ वगैरह बैकअप आप यहाँ से इजीली से बैकअप ले सकते हो, कोई भी आपको इसमें दिक्कत नहीं होगी। नीचे आपको अपडेटर का मिलता है, जो कि ओटी अपडेट आपको इसमें देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे इसका ओटी अपडेट आएगा चेक कर सकते हो वाईफाई या सिम नेटवर्क से। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कोई भी अपडेट अभी नहीं आ सका क्योंकि ये जनवरी का लेटेस्ट अपडेट यही है। यहाँ पे आप मल्टीपल यूजर का भी आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको मिल जाता है। और उसके बाद में रीसेट का ऑप्शन आपको देख सकते हो, रीसेट प्रेफरेंस हो गया, मोबाइल को ऑल डाटा डिलीट वगैरह करना है, मोबाइल को रीसेट तो आप वहाँ से जाके कर सकते हो। तो अब आपको इसमें और क्या मिलता है और भी आपको दिखा लेता हूँ। तो थोड़ी सी आपको इसकी कैमरा क्वालिटी भी इसकी दिखा देता हूँ। आपको गूगल क्रोम इसमें प्री इंस्टॉल मिल जाता है। तो कैमरे की बात करें तो आपको पता ही गूगल कैमरा मिलता है, जो काफ़ी अच्छा सा वर्क कर रहा है, देख सकते हो आप इसका, ठीक है। शटर स्पीड काफ़ी फास्ट है, कोई भी आपको दिक्कत इसमें देखने को नहीं मिलती। जैसे आप क्लिक कर रहे हो एकदम फोटो एकदम अच्छे से आ जा रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे क्लिक कर रहा हूँ मैं फोटो आ रही, और यहाँ से आप इसका जूम वगैरह भी कर सकते हो, जो कि एकदम अच्छे से यहाँ पे आपको कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, जैसे कि आप देख सका रहे हो।
तो यहाँ पे आपकी कैमरा क्वालिटी में कोई दिक्कत नहीं, एकदम अच्छे से अच्छे से आ रहा है आपको। गूगल कैम मिलता है तो गूगल कैम की आपको पता ही है कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। और यहाँ पे आपको इसको जूम वगैरह देख सकते हो, काफ़ी अच्छा काम करा, कोई दिक्कत नहीं है। पोर्ट्रेट मोड, वीडियो ये आपको सारे इसमें देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छे से काम करे, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको वीडियो के ऊपर क्लिक करोगे तो वीडियो क्वालिटी भी आपको काफ़ी अच्छी मिलती है, जैसे कि आप देख सकते हो फ्लैश लाइट भी इनेबल कर सकते हो यहाँ से, तो काफ़ी अच्छी है, कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं होगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन प्ले स्टोर आपको इसमें सर्टिफाई नहीं मिलता है। तो अगर आप इसको फ्लैश करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा, जो आप यहाँ से इंस्टॉल कर पाओगे। ऐप्स ओपनिंग भी काफ़ी अच्छी है, कोई भी दिक्कत आपको नहीं है। जैसे भी आप कोई भी एप्लीकेशन टैप करते हो तो फास्ट ओपन हो जाती है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो क्रोम ब्राउज़र आपको प्री इंस्टॉल मिल जाता है, बाकी आपको एकदम अच्छे से कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। तो वीडियो दोस्तों यहीं तक था। अगर वीडियो को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक भी कर देना और शेयर भी कर देना और साथ में comment भी कर देना, ताकि ऐसी वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।